हेलो एवरीवन, सबसे पहले आपको ढेर ढेर सारी शुभकामनाएँ। आप लोगों को कॉलेज अलॉट हुए हैं और अब जो आपका ड्रीम कॉलेज था, हो सकता है आपको वो मिला हो, हो सकता है आपको जो कॉलेज मिला हो आप उसको उसके ऊपर भी जा सकते हो। तो मैं पहले कुछ चीजें बताना वाला हूं, बहुत ध्यान से सुनिए, बिल्कुल पैनिक मत होइए। सफिशिएंट टाइम है लॉक करने का, अपग्रेड करने का, पेपर डॉक्यूमेंट का, क्योंकि अभी अभी मेरे पास दो बच्चों के ऐसे मैसेज आए जिनने गलबाजी से पॉपअप आया और लॉक कर दिया। अब वो बोल रहे हैं सर हमें अपग्रेड करना था। तो ये सब इसलिए होता है क्योंकि हम बहुत जल्दबाजी करते हैं। तो आप सभी बच्चों को एक बात बोलूंगा कि आप लोग इत्मीनान से पहले आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ है वो देखिए। अगर आपको लगता है कि जो कॉलेज अलॉट हुआ उसमें एडमिशन लेना है तो आप लॉक करिएगा। अगर आपको लगता है जो कॉलेज अलॉट हुआ उसमें एडमिशन नहीं लेना और अपग्रेड करने पे मे बी कि आपको ऊपर का मिल जाए। कई बच्चों का ये क्वेश्चन होता है कि सर अपग्रेड करने पे जो कॉलेज मिला वो तो नहीं जाएगा, बिल्कुल नहीं जाएगा। सपोज आपको भोपाल मैनिट मिला है और उसके ऊपर आपका इलाहाबाद है या वारंगल है, तो आपका भोपाल मैनिट तो फिक्स हो गया। अब आपने अपग्रेड किया तो बाद में सेकंड राउंड में या तो आपको भोपाल ही मिलेगा या अपग्रेड होकर इलाहाबाद या वारंगल जाएगा। तो इसलिए एक बात तो ये समझिए, और इनके लिए टाइम है। मैं कहूंगा लॉक करना है तो भी, अपग्रेड करना है तो भी, दोनों केस में। और अगर आप मुझसे बात करना चाहें मुझे मैसेज कर दें, वैसे भी बच्चे कर रहे हैं, मैं कुछ बच्चों से बात हो भी गई, बाकी सबसे भी होगी। तो सफिशिएंट टाइम है, बिल्कुल मत घबराइए। दूसरा, जिन बच्चों की रैंक पीछे और कॉलेज अलॉट नहीं हुआ वो भी पैनिक ना हो, क्योंकि फर्स्ट राउंड के बाद जब सेकंड राउंड का रिजल्ट आता है तो जिन रैंक पे पिछली बार मिला है उन रैंक पे इस बार भी मिलेगा, घबराइएगा मत। और इस बार तो जैसे अनएक्सपेक्टेड पेपर, अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट, वैसे अनएक्सपेक्टेड कॉलेज भी अलॉट हुआ है, यानी त्रिची भी जनरल रैंक में हायर रैंक तक मिला हुआ है, सूरतकल भी ऐसे हुआ, इलाहाबाद भी हुआ। यानी इस बार बच्चों ने अपनी चॉइस के हिसाब से पहले नंबर पे सभी ने त्रिची नहीं रखा, ना ही पहले नंबर पे सूरतकल, ना ही इलाहाबाद। ऐसे भी बहुत बच्चे थे जिनका पहले नंबर पे जिनका मन था कि सर इलाहाबाद जाना, उनने इलाहाबाद भर दिया। जिनके मन में सूरतकल था जबकि मिल सकता था कोई और, फिर भी उन्होंने सूरतकल रखा है। ऐसा भी हुआ किसी के मन में था वारंगल जाना है जबकि उनको सूरतकल इलाहाबाद मिल सकता था, वो भी हुआ। इसलिए ये चेंजेस हुए हैं। तो सबसे पहले तो आपको जो अलॉटमेंट लेटर मिला है उसको डाउनलोड करिए। दूसरा एक और क्वेश्चन है, कई बच्चे कर रहे हैं कि सर हम ओबीसी वाले, हमारे उसमें लिखा हुआ है ओपन, या कुछ बच्चे सर हमारे, हम ईडब्ल्यूएस वाले, हमारे उसमें लिखा ओपन। इसका मतलब ये नहीं कि आपको कैटेगरी पे, इसका मतलब ये है कि आपको आपकी कैटेगरी के बिना भी ओपन रैंक पे मिल गया, आपको कंसीडर कैटेगरी में ही किया जाएगा, पर आपको ओपन में मिल गया, यानी ओपन की सीट खाली होती है तो आपको कैटेगरी रैंक की जगह ओपन में मिल जाता है, पर आपको मिला उसी तरह से, आपको पेपर वेरिफिकेशन वो सब करना होगा। इसलिए बिल्कुल पैनिक मत होइए, ध्यान रखिए। Once again all the best and congratulation. Award ceremony पूरी अच्छे से हो गई है। जो बच्चे नहीं आ पाए थे पेपर के वजह से, वो सबके साथ मैं अभी बहुत जल्दी वीडियो भी शेयर करने वाला हूं। Congratulation, thank you.